Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kanchan. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ pavbhaji. तो ये भाजी जो मैं तैयार करने वाली हूँ, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बना है। तो ये थोड़ा मैं डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ, तो प्लीज़ आप सब वीडियो के एंड तक बने रहें और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए फिर हम अपने भाजी को सबसे पहले तैयार करते हैं। तो यहाँ मैं भाजी को बिल्कुल भी उबालने वाली नहीं हूँ सब्जियों को, और मैश भी नहीं करूँगी, फिर भी मेरी भाजी बहुत अच्छा तैयार होगी। तो आप देख पा रहे होंगे मैंने यहाँ लिया है प्याज, गोभी, कटी हुई टमाटर, शिमला मिर्च और फ्रेश बीन और गाजर कटी हुई और दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। यहाँ दो बड़े चम्मच से तेल गरम किया है मैंने। यहाँ मैंने सरसों तेल का इस्तेमाल किया है। इसमें मैं ऐड कर दी हूँ प्याज। प्याज थोड़ा सा भुन जाएगा, उसके बाद मुझ हमें ऐड करना है धीरे धीरे करके सारी सब्जियों को ऐड करना है। आप अगर सब्जियों को उबाल के बनाते होंगे तो, लेकिन मैं बिल्कुल इसे उबालने वाली नहीं हूँ, मैं बस इसी तरह से मैसी कर लूँगी इसे। तो हल्का सा प्याज जब सॉफ्ट हो जाए तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ गाजर और बीन, फ्रेश बीन। इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये सब सब्जियों को थोड़ा पकने में टाइम लगता है, इसलिए मैंने इसे जल्दी ऐड कर दिया है। तो बिल्कुल इसी तरह से भूनते हुए हमें इसे पकाना है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। और इसके थोड़ा सा फ्राई करने के बाद इसमें मैं ऐड कर दे रही हूँ थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी, जिससे कि ये मैसी हो जाए थोड़ा सा। तो यहाँ मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर दे रही हूँ, जिससे कि गाजर और फ्रेश बीन है वो फ्रेंच बीन जो है वो थोड़ा मैसी हो जाए जल्दी से। ये सब जब थोड़ा पक जाए, हाफ से ज़्यादा पक जाए, तो सारी सब्जियों को धीरे धीरे करके ऐड करना है। अब मैंने यहाँ ऐड कर दिया गोभी। तो गोभी जब थोड़ा पक जाएगा तो फिर, और गाइज़ मैं यहाँ पे स्किप कर गई थोड़ा आप लोगों को दिखाने वाली। गोभी को ऐड करने के बाद मैंने ऐड कर दिया है इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, और यहाँ मैंने ऐड किया है हाफ छोटी चम्मच लाल मिर्च और हाफ छोटी चम्मच धनिया पाउडर। इसको फ्राई करने के बाद मैंने ऐड किया है शिमला मिर्च। तो ये देखिए मैं दिखा रही हूँ, इसे मैंने ऐड कर दिया है साथ ही साथ। और यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ टमाटर।
जब ये साथ में भून जाए अच्छे से, उसके बाद मैं यहाँ फाइनल नमक इसमें दे रही हूँ, क्योंकि इसमें अभी बॉईल किए हुए पोटैटो भी मिक्स करने हैं। तो यहाँ मैंने ऐड कर दिया हाफ़ टेबल स्पून हल्दी और बिल्कुल आप इसी तरह से फ्राई करते रहें जब तक कि सब्ज़ियाँ थोड़ा मैसी। तो अब मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ दो बड़े चम्मच पाव भाजी मसाला और फिर इसे साथ में पकाना है। थोड़ी देर मसाला को मिलाने के बाद आप थोड़ा ढक दें। उसके बाद आप देख पा रहे होंगे मेरी सब्ज़ियाँ बिल्कुल मैसी हो गई है। तो अब मैं इसमें बॉइल्ड मैश्ड किए हुए तीन बड़े आलू मैंने ऐड कर दिए हैं और इसे भी साथ में अच्छे से चला लेना है, मिक्स कर लेना है, भून लेना है। आपको बिल्कुल भी मैश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सब्जियों को। और फाइनली मैंने इसमें ऐड कर दिया है पीस मटर, हरी मटर को। और दो से तीन मिनट तक इसे मैं सारी सब्जियों के साथ फिर से फ्राई करने वाली हूँ। अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप बहुत लोगों को भाजी बहुत पतली पसंद आती है, बहुत को गाढ़ी पसंद आती है, तो आप जिस कंसिस्टेंसी में इसे रखना चाहें उतना पानी आप ऐड करें। और आप देखिए ये बिल्कुल मिक्स हो चुका है सारे सब्जियों के साथ। अब मुझे इसे मैश करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये मेरा भाजी बन बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। बस एक उबाल आने तक इसे पकाना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ लगभग दो चम्मच नींबू का रस। तो मैंने डायरेक्ट ही नींबू निचोड़ दिया है, आप दो चम्मच चम्मच का इस्तेमाल करें। और आप देखिए मेरा भाजी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो मैं इसकी प्लेटिंग करके भी आपको दिखाऊंगी। तो आप इस तरह से भी बनाकर एक बार देखें, ये झटपट बन जाती है और बहुत ही लाजवाब तो खाने में लगता ही है। तो आप घर पर ज़रूर बनाइए। और आप देखिए मैंने इसकी प्लेटिंग कर दी है, ये बहुत ही बढ़िया बना है। तो फिर मैं मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye and thanks for watching.